दोस्तों, Infosys का क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस हो चुका है। इस वीडियो में बात करेंगे इस रिजल्ट की पूरी एनालिसिस के बारे में, समझने की कोशिश करेंगे कि हमें इसके बेसिस पे इसको बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए, क्या Infosys में बने रह सकते हैं या अपनी पोजीशन से एग्जिट कर जाना चाहिए, एक्सपर्ट्स इसके बारे में क्या कहते हैं ये भी जानने की कोशिश करेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जब आपके पास पूरा टाइम हो वीडियो को देखने का तभी देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो पूरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और कोई भी डिटेल मिस होगी तो शायद आप पूरा इन्फॉर्मेशन नहीं ले पाएंगे। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस रखिएगा ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और अगर आपने अभी तक अपने शेयर बाजार की शुरुआत नहीं की है और शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करना चाह रहे हैं तो आप एंजल ब्रोकिंग को ट्राई कर सकते हैं। इंडिया की बेहतरीन कंपनीज में से एक है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलिए डिस्कशन करते हैं Infosys का क्वार्टर टू का रिजल्ट कहता क्या है। दोस्तों, नेट प्रॉफिट बीस पॉइंट पाँच परसेंट इंक्रीज हुआ है ईयर ऑन ईयर, मतलब बीस परसेंट बढ़ा है। और ये नंबर क्यू टू एंड में है अड़तालीस सौ पैंतालीस करोड़ का, चार आठ चार पाँच करोड़ का। पिछले साल इसी क्वार्टर में ये नंबर था चार हजार उन्नीस करोड़। ध्यान दीजिएगा, कोविड पेंडेमिक के दौरान प्रॉफिट्स कमाना एक बहुत ही अच्छी बात है जो इन्वेस्टर्स में काफी पॉजिटिव एनर्जी लेके आएगा। Infosys का revenue growth guidance two to three percent है एफ वाई ट्वेंटी वन में और ऑपरेटिंग मार्जिन गाइडेंस है twenty three to twenty four percent, जो उसके ऊपर जा रहा है। Infosys का कहना है कि ये जो नंबर इंक्रीज हुआ है ये उनके क्लाइंट्स का ट्रस्ट बढ़ाता है। दोस्तों, ट्रस्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है I T outsourcing की डोमेन में। प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में रिसेंटली सी एस और एपिक सिस्टम्स के बीच में जो लीगल केस चल रहा है, वो केस की वजह से एनालिस्ट का मानना यह है कि टी सी एस का मार्केट डिमांड या यू एस बिजनेस रिलेशंस खराब हो सकते हैं, क्योंकि टी सी एस के ऊपर ऐसे केसेस पहले भी हुए हैं। यहीं पर Infosys का गुड रेपुटेशन काम आता है और उनको एक अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी प्रेजेंट कर सकता है। इसलिए ये क्वार्टर टू के रिजल्ट एक तरीके से इंपॉर्टेंट है Infosys इन्वेस्टर्स के लिए। जब कंपनी के सी ई ओ और स्पोक्स पर्सन ने खुद हाई ग्रोथ की गारंटी और प्रेडिक्शन की है तो फिर ये एक बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेटर है जो कंपनी को इन्वेस्टर्स को भरोसा लेके आती है। डॉलर के टर्म्स पे भी Infosys का revenue year on year three point one percent and six point one percent बढ़कर हुआ है तैंतीस सौ बारह मिलियन डॉलर। ये एक सिग्निफिकेंट इंक्रीमेंट है। पेंडेमिक लॉकडाउन के टाइम पर डॉलर इनफ्लो के हिसाब से Infosys ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और इसी वजह से Infosys ने बारह रुपए पर शेयर का डिविडेंड देने का अनाउंसमेंट भी किया है। ये शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। क्यू टू रिजल्ट्स आते आते मार्केट बंद हो चुका था, इसलिए सबकी नजर फिलहाल पंद्रह अक्टूबर के मार्केट खुलने की तरफ रहेगी। चलिए देखते हैं इस रिजल्ट का राज क्या है। एनालिस्ट ने पहले ही कह रखा था कि Infosys के बम्पर रिजल्ट आने वाले हैं और मुनाफा भी बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाला है। जिन इन्वेस्टर्स ने इसको सही तरीके से देखा और इन्वेस्ट किया, आज उनको बारह रुपए पर शेयर का डिविडेंड भी मिला। लेकिन बाय चांस अगर आप एनालिस्ट की रिपोर्ट को मिस कर गए तो आपके पास क्या तरीका बचता है कि आप सही तरीके से शेयर प्राइसेस को प्रेडिक्ट करें।
सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि कंपनी ने क्वार्टर के दौरान क्या क्या डील की और उसका क्या इंपैक्ट हो सकता है। इन्फोसिस ने वैनगार्ड के साथ में जो डील किया उससे उसका रेवेन्यू ग्रोथ एक परसेंट कंट्रीब्यूशन आया। ये प्रेडिक्शन आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज ने किया था। इसके साथ क्लाउड सिक्योरिटीज और कस्टमर एक्सपीरियंस के डोमेन में भी इन्फोसिस ने बड़ी डील्स कर रखी हैं, जिसकी वजह से उसके डील पाइपलाइन काफी स्ट्रांग है। यही इंडिकेटर्स आपको सही तरीके से बताते हैं कि कोई कंपनी का शेयर अच्छा परफॉर्म करेगा या नहीं। की वर्टिकल डिमांड फैक्टर देखते हैं क्या है। नोमुरा रिसर्च कंपनी की तरफ से प्रेडिक्शन था कि बी एफ एस आई यानी banking, financial services, insurance sector and telecom sector से हैवी डिमांड की वजह से इन्फोसिस के क्यू टू रिजल्ट्स काफी अच्छे होने वाले हैं और ये बात सही भी साबित हुई है। आने वाले दिनों में रिटेल, ट्रैवल और इंजीनियरिंग सेक्टर में इन्फोसिस की परफॉर्मेंस का क्या होगा देखने के लिए एडलवाइज सिक्योरिटीज ने एडवाइजरी दिया है। तो अगर आप इन्फोसिस के शेयर्स के फ्यूचर परफॉर्मेंस को समझना है तो फिर इन सेक्टर में इन्फोसिस के परफॉर्मेंस को ट्रैक करते रहिएगा। अब समझते हैं कि क्या होगा इन्फोसिस के फ्यूचर और डिजिटल ग्रोथ का। कोरोना पैंडेमिक्स की वजह से सबको एक चीज समझ में आ गई है, ग्रोथ का मेन फैक्टर होने वाला है digital business and digital strategy. Infosys ने इस सेक्टर में काफी अच्छा विजन दिखाया है और काफी सारे एक्विजिशंस किए हैं। Cloud from Simplus, product design from Kaleidoscope Innovation, enterprise service management consultancy Guide Vision, digital consumer experience and analytics from Blue Acorn I C I. ये चार रिसेंट एक्विजिशंस की वजह से इन्फोसिस का डिजिटल ग्रोथ में काफी अच्छी पॉसिबिलिटीज दिखाई दे रही हैं। सबको ये लगता था कि कोरोना वायरस की लॉकडाउन की रिकवरी होने में बहुत टाइम लग जाएगा, at least Q three Q four F Y twenty one से पहले कुछ अच्छा नहीं दिखेगा, लेकिन इंडियन I T firms ने इसको गलत साबित किया। इसका सीधा रीजन है कि Indian I T companies software solutions बनाने में दुनिया की बेस्ट कंपनीज में से एक है। जब लॉकडाउन हुआ तो सबको ऐसे ही सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस की जरूरत रही होगी और यू एस ए और यूरोप के बहुत सारे देशों से ऐसी रिक्वायरमेंट्स बढ़ रहे हैं जो घर से काम यानी वर्क फ्रॉम होम को बेहतर बना सकें। इसलिए इंडियन I T firms अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और फास्ट रिकवरी दिखा रही हैं। ये सिलसिला आने वाले दिनों में भी चलता ही रहेगा क्योंकि कोरोना वायरस का इफेक्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस से पहले खत्म होने वाला नहीं है। इसके साथ इन्फोसिस में वॉलंटरी एट्रिशन रेट भी काफी कम हुआ है पिछले क्वार्टर के मुकाबले में, यानी लोग इसको छोड़ के कम जा रहे हैं। ये बहुत ही अच्छी खबर है। इसका रीजन जॉब नहीं होना, मार्केट में एम्प्लॉयमेंट की कमी होना, इकोनॉमी का बुरा हाल और इन्फोसिस का अच्छा परफॉर्मेंस और सैलरी हाइक भी हो सकता है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा कि इन्फोसिस के शेयर्स अभी और ऊपर जाएंगे। इसका रिकवरी फिनोमिनल है और स्टॉक में सिर्फ एक ही वीकनेस और वो है कंपनी के नेट कैश फ्लो का डिक्लाइन होना। लेकिन जब तक डील पाइपलाइन टाइट है तब तक इन्वेस्टर्स इस पे पैसा लगा सकते हैं और क्यू थ्री में और प्रॉफिट का इंतजार कर सकते हैं। दोस्तों I hope Infosys का विश्लेषण आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और कोई भी इंफॉर्मेशन आपके हाथ से मिस ना हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और हाँ, कमेंट सेक्शन में जाके जरूर लिखें कि आप और किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं ताकि उस पर बनाने में मैं मेहनत कर सकूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।